अगर आप pets को पसंद करते हो तो हमारे चैनल Pet Info को सब्सक्राइब कीजिए आपका स्वागत है Pet Info में और आज हम देखेंगे Dog vs Dog का 20th एपिसोड और इस एपिसोड में हम Pug vs Pitbull के बारे में जानेंगे तो चलिए दोस्तों शुरू करते है Origin Pitbull का Origin United States से है Pitbull Dog, Terrier और Bulldog का Cross Braid है Pitbull Dog, Fearless और Strong होते है इसलिए लोगों के दिमाग में इनकी Bad Reputation है और ये Dog Braid Florida, Great Britain, Denver और New Zealand में बैन है लेकिन समय के बदलते वक्त में कुछ Cities इनके ओपर से बैन हटा रही है Pug Dog एक Old Dog Braid है जो कि चाइना से बिलॉंग करते है ये Dog चाइना के सत्ताधरी परिवारों के साथ और समराटों के साथ रहने के लिए ब्रेड की गई थी उस वक्त में Pug को शाही Dog मानते थे और बाद में इसकी popularity भी जादा फेलने लगी ऐसे वो पूरे एशिया में फेल गए 16th century में Dutch East India Company ने Pug Dogs को चाइना से नेधरलेंड ट्रांसपोर्ट किर दिया उसके बाद इनकी popularity यूरोप में भी फेल गई Pug Dogs का नाम Latin शब्द Pugness के उपर रखा गया है और इनको और भी नाम से पेचाना जाता है जैसे कि Chinese Pug, Dutch Pug, Dutch Mastik, Mini Mastik और Mops Pit Bull Dog medium size की dog breed है ये dogs power और aggression के लिए जाने जाते हैं लेकिन इन dogs को बचपन से ही अच्छी तरह सोशलाइज किया तो इन dogs अच्छे family friendly dog भी बन सकते है इन dogs को daily 40-50 minutes तक exercise करवाना चाहिए और इनको रहने के लिए बड़ागर या फिर बैकेड की जरूरत है अगर आप first time owner हो तो ये dog breed आपके लिए नहीं है Pit Bull को अपने मालिक के साथ रहना बहुत पसंद होता है और बहुत लगाओ भी होता है अगर कोई stranger अपने owner के उपर हमला करे तो वो उनकी जान भी ले सकता है बग dog small size की dog breed है ये dog ज़्यादा aggressive नहीं होते और guarding के मामले में कोई stranger या फिर खत्रा में इसे सोने पर ये जोर जोर से बार करने लगता है बग dog friendly और loyal होते है ये dogs चोटे होने के कारण आप इनको चोटा घर या फिर अपाटमेंट में आसानी से रख सकते हो फिर dog friendly nature के होते हैं इस वज़े से ये dog breed first time owner के लिए अच्छी है और ये dogs चोटे बच्चों के साथ भूल मिलकर रहते है पर्ग dogs को भार गुमना पहुत पसंद अता है इस वज़े से आप इनको डेली 20 मिनिट्स तक exercise करवा सकते हो Color and Shading फिट बुल डॉक ब्लैक, ब्लैक and tan, ब्लुईश ग्रे, ग्राउन, ग्रे, वाइट, रेडिश ब्राउन और फॉन कलर्स में पाए जाते है पिट बुल का कोट शॉर्ट होता है इसलिए इनको ग्रूमिंग करना और मेंटेंड रखना आसान होता है और इनका Shading Season 8-9 months में आता है पर्ग dogs, ब्लैक, फॉन, एप्रिकोट और सिल्वर फॉन कलर्स में पाए जाते है पर्ग का कोट शॉर्ट होता है इस वज़े से इनको मेंटेंड रखना और ग्रूमिंग करना आसान होता है इनके मुँपर ज्यादा wrinkles होते है और इनकी पूछ करण होती है पर्ग dogs को ज्यादा घर में या फिर नॉर्मल टेंपरेचर में रखना चाहिए वरना इनको ज्यादा ठंड़क से या फिर ज्यादा गर्मी से कोई बीमारी हो सकती है पक का शेडिंग सीजन 6 और 7 months में आता है मेंटेनस पिडबुल का मेडिकल प्लस फूड प्लस ग्रूमिंग का खर्चा पर येर एवरेज 25,000 तो 30,000 तक आता है पिडबुल का मेडिकल प्लस पूड प्लस ग्रूमिंग का खर्चा पर येर एवरेज 14,000 तो 20,000 तक होता है हाइड पिडबुल के एवरेज हाइड 18 तो 20 इंचेस होती है पिडबुल के एवरेज हाइड 10 तो 14 इंचेस तक होती है वेट पिडबूल का एवरेज वेट 14 तू 30 kg तक होता है पिडबूल का एवरेज वेट 6 तू 9 kg तक होता है लिटर साइज पिडबूल की लिटर साइज एवरेज 5 तू 10 पपिस्तक होती है पिडबूल की लिटर साइज एवरेज 2 तू 4 पपिस्तक होती है लाइफ स्पैन पीडबूल का लाइफ स्पैन 8-15 तक होता है बगड़ का लाइफ स्पैन 12-15 तक होता है प्राईज पीडबूल की अवरिज प्राईज 12,000 और उससे जदा भी हो सकती है बगड़ की प्राईज 8,000 से लेके 17,000 तक है तो दोस्तों कैसा लगा आज के डॉग वर्सिस डॉग का ट्वेंटित एपिसोड अगर अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को लाइक कीजिए और नीचे कमेंट करके बताए कि आपने इसमें से फैमिल डॉग को चूज किया या गार डॉग को और हमारे चैनल पेटी इनफो को सब्सक्राइब जरूर कीजिए